Aam Aadmi Party की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। दर्शकों, दिल्ली का शराब घोटाला तो भारत के विश्व कप विजेता होने की खबर से भी ज्यादा प्रचलित हो गया है। देश का ऐसा कोई भी कोना नहीं बचा होगा जहां इस घोटाले की चर्चा नहीं हो रही होगी। हर जगह इस घोटाले की चर्चा है कि आखिर ये घोटाला हुआ कैसे, आखिर क्या सच में जो लोग राजनीति को बदलने आए थे वो घोटाला करके अपना बैंक बैलेंस की फिगर बदलने में लग गए थे। शराब घोटाले मामले में Arvind Kejriwal ऐसे फंसे हैं कि वो जेल से बाहर नहीं आ पा रहे हैं और इस मामले में लगातार खुलासे हो रहे हैं। ED और CBI ने Arvind Kejriwal और आपके नेताओं के खिलाफ कार्रवाई तेज कर दी है, जिससे आपके नेताओं की मुसीबत बढ़ती जा रही है। अदालत ने Manish Sisodia की न्यायिक हिरासत 15 जुलाई तक बढ़ा दी है। वहीं CBI ने भी कह दिया है कि जल्द ही शराब घोटाला सबके सामने होगा। क्या है पूरी खबर बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल दिल्ली के शराब नीति घोटाला केस में CBI ने कोर्ट से बताया है कि Arvind Kejriwal को छोड़कर केस से जुड़े अन्य सभी आरोपितों की भूमिका की जांच पूरी हो चुकी है। CBI ने कहा है कि अब केवल दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal की भूमिका की जांच की जा रही है। CBI के वकील एडवोकेट डीपी सिंह ने आगे कहा कि वो कुछ नए घटनाक्रमों के बारे में Supreme Court को जानकारी देंगे, जिसके कारण हमें Arvind Kejriwal को गिरफ्तार करना पड़ा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक CBI ने कहा है कि सिर्फ Arvind Kejriwal की भूमिका की जांच की जा रही है, जबकि बाकी आरोपितों के खिलाफ जांच लगभग पूरी हो चुकी है। CBI ने आगे स्पष्ट किया है कि सॉलिसिटर जनरल द्वारा पहले दिया गया बयान Kejriwal को छोड़कर मामले में गिरफ्तार सभी आरोपितों से संबंधित था। इससे पहले 4 जून को Supreme Court ने सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता की दलीलों पर गौर किया था कि जांच जल्द पूरी कर ली जाएगी। उन्होंने कहा था कि अंतिम शिकायत और चार्जशीट जल्द से जल्द और किसी भी स्थिति में दायर की जाएगी और उसके तुरंत बाद ट्रायल कोर्ट मुकदमे की कार्यवाही के लिए स्वतंत्र होगा। इन दलीलों के मद्देनजर और इस तथ्य को ध्यान में रखते हुए कि इस न्यायालय द्वारा 30 अक्टूबर 2023 के आदेश द्वारा निर्धारित 6 से 8 महीने की अवधि खत्म नहीं हुई है, इन याचिकाओं का निपटारा करना पर्याप्त होगा। साथ ही याचिकाकर्ता को सॉलिसिटर जनरल द्वारा दिए गए आश्वासन के अनुसार आखिरी एफआईआर चार्जशीट दाखिल करने के बाद अपनी प्रार्थना को नए सिरे से रिवाइज करने की स्वतंत्रता दी जाएगी। वहीं Manish Sisodia और के कविता के वकीलों ने आरोप लगाया कि CBI बयानों को गलत तरीके से गढ़ रही है और गुमराह कर रही है। 22 मार्च को अदालत द्वारा पारित न्यायिक आदेश में कहा गया था कि जांच पूरी हो चुकी है। CBI ने अदालत के समक्ष गलत तरीके से कहा कि जांच पूरी हो चुकी है। वहीं विशेष न्यायाधीश कावेरी बावेचा ने Manish Sisodia और अन्य आरोपितों की न्यायिक हिरासत 15 जुलाई 2024 तक बढ़ा दी है। तो देखा आपने कैसे कोर्ट से आप नेताओं को झटका लग रहा है। दर्शकों, जो लोग राजनीति बदलने आए थे वो लोग अपना बैंक बैलेंस बदलने में लग गए हैं। ये दावा जांच एजेंसी कर रही है और आपके नेता अपनी बेगुनाही के सबूत नहीं दे पा रहे हैं। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।